मैंने अपने पिछले कई वीडियोस के अंदर इस बात का जिक्र किया है, जिस स्पीड से nft और मेटावर्स की ग्रोथ देखी जा रही है वो काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग है, क्योंकि इतनी स्पीड से किसी भी फील्ड के अंदर या फिर कोई भी सेक्टर इतनी स्पीड से ग्रो नहीं हुआ है। इसके पहले बात करें फेसबुक, Instagram या फिर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, उसके बाद यूट्यूब या फिर कोई और अदर प्लेटफॉर्म्स या फिर कोई अदर सेक्टर या कैटेगरी इतनी स्पीड से ग्रो नहीं हुई है जितनी स्पीड से nft और मेटावर्स और इनके प्रोजेक्ट्स जो हैं वो ग्रोथ कर रहे हैं, स्पेशली इन इंडिया। सीधी सी बात है, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि क्या 2022 के अंदर nft को बाय करना कितना सही है और कितना गलत रहेगा आपके लिए, और किस तरह से बाय करें, और बाय करने के पहले या फिर nft क्रिएट करने के पहले कौन सी चीज़ों के बारे में आपको ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अदरवाइज़ यहाँ पे आपके साथ फ्रॉड होने के, नुकसान होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस जो हैं वो बढ़ जाते हैं। Hello guys, this is Rajat Upadhyay, welcome to my YouTube channel. ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, सीधा पॉइंट पे आते हैं। तो let's get start. NFTs को बाय करने के लिए काफ़ी सारे अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स हैं, जैसे कि OpenSea, Rarible, Mintable, Coco NFT, Super Rare, WazirX। ये सारे वो प्लेटफॉर्म हैं जहां से कि इंडिया के अंदर भी आप यहां से nft को बाय एंड सेल कर सकते हैं और साथ ही साथ खुद की nft क्रिएट करके भी सेल कर सकते हैं। अगर आप सोच रहे हैं कि मुझे भी एक nft बाय करनी है तो उसके पहले आपको बहुत सी चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अदरवाइज़ यहाँ पे फ्रॉड होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मैंने खुद ने फेस किया हुआ है, मतलब मैंने पर्सनली नहीं लेकिन मेरे फ्रेंड हैं जिनसे मेरी बात हुई थी। बहुत सारी कॉपीराइटेड जो nfts हैं वो सेल हो रही है, मतलब कि लोग क्या करते हैं उसका स्क्रीनशॉट ले लेते हैं और उसको अपने अपने प्लेटफॉर्म्स के ऊपर शेयर करते हैं, अपने प्रोफाइल के ऊपर शेयर करते हैं। अब एक और चीज़ है जिसके बारे में आपको ध्यान रखना है, अगर आप कोई भी कॉपीराइटेड nft को अपलोड करते हो या फिर क्रिएट करते हो या फिर वेब थ्री की भाषा में बोले तो मिंट करते हो, तो फर्स्ट फेज के अंदर वहाँ पे मिंट हो जाएगी और वहाँ पे वो विजिबल भी रहेगी, आप उसको बाय भी कर सकते हो और वो है कॉपीराइट। अब क्या होगा, आप उसको देखोगे और हो सकता है कि आप उसको बाय कर लो। जब उसको बाय करोगे तो आपके अकाउंट से पैसे कट जाएंगे और वो आपका जो सिस्टम है और जो आपकी आईडी है उसके अंदर वो आपको शो होने लग जाएगा। लेकिन एक या दो महीने के बाद या फिर कह सकते हैं 15 से 30 दिन के अंदर हो सकता है, और हो क्या सकता है 110% यही होने वाला है कि जो वो nft है उसको सिस्टम ब्लॉक कर देगा। मतलब कि फॉर एग्जांपल आपने opensea से किया तो वो nft जो है ब्लॉक हो जाएगी, ये कह के कि एक कॉपीराइट nft है, तो आपके पैसे डूब गए, आपकी nft भी गई। और बहुत से प्लेटफॉर्म आपको रिफंड देते हैं इस चीज़ का कि हाँ हमारी गलती थी, लेकिन 70% प्लेटफॉर्म जो है वो ये बोलेंगे कि आपकी गलती है, हमारी गलती नहीं है, आपने क्यों बाय किया। तो ये कुछ इस तरह से काम कर रहा है आज के टाइम के ऊपर। स्पेशली क्रिप्टो डॉट कॉम नाम की एक वेबसाइट है, उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा फ्रॉड हो रहा है। यहाँ पे आपको nfts मिल जाएंगी, आप बाय भी कर लोगे, लेकिन बाद में क्या होगा, कॉपीराइट nft होगी, उसको बैन करने के लिए तीस, 15 से 30 दिन के अंदर सिस्टम चेक वेक करता है, इसमें बहुत सारे लोग बाय भी कर लेते हैं। और मेरे फ्रेंड के साथ यही चीज़ हुई, अब उसकी nft को ब्लॉक कर दिया गया, अब उसको बाद उसको रिफंड भी नहीं मिला उस चीज़ का।
और साथ ही साथ जिस क्रिएटर ने वो nft को सेल की थी उसका अकाउंट तो ब्लॉक कर दिया, लेकिन उसके पास भी प्लेटफॉर्म था, उसने पैसे ले लिए। मतलब कि जो प्लेटफॉर्म था उसको दोनों साइड से कमाई हुई, अपने पैसे भी गए, क्रिएटर से भी उसने वापस रिफंड ले लिया, उसका अकाउंट ब्लॉक हो गया और अपनी nft भी चली गई। आपको ध्यान क्या रखना है, कोई भी nft का बाय करते हो उसके पहले आपको गूगल पे सर्च करना है, उसकी हिस्ट्री चेक करनी है कि प्रोजेक्ट क्या है, ये प्रोजेक्ट और nft जो है वो किसने बनाया है, कौन सी कंपनी ने बनाया है, कौन सा क्रिएटर है इसका, ये nft कहाँ कहाँ पे अपलोड है, इसका क्रिएटर क्या है, क्रिएटर का नाम जो आएगा उससे आप सर्च करो और देखो उसकी प्रोफाइल के अंदर कि क्या सच में ये वही क्रिएटर है, ये वही नाम है या वही आईडी है या वही प्लेटफॉर्म के ऊपर सेल हो रहा है। ये सब कुछ वेरीफाई करने के बाद, क्रॉस चेक करने के बाद ही आप किसी nft को बाय करो। और साथ ही साथ ये भी चेक करो कि इसके अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर कौन-कौन से अकाउंट है, अकाउंट किस नाम से है। अगर आपको अकाउंट मिसमैच हो रहा है, कुछ वर्ड भी मिसमैच हो रहा है, तो वहां से nft को बाय मत करना। बहुत सारी nft जो है वो क्रिएट हो रही है, अलग-अलग सोशल मीडिया के ऊपर अकाउंट्स बन रहे हैं, वहां पे एक वर्ड कहीं ना कहीं मिसिंग रहेगा। फॉर एग्जांपल बोर्ड एपे है तो बोर्ड के अंदर डी गायब होगा, एपे डायरेक्ट लिखा होगा, जो ओरिजिनल अकाउंट है उसका वहां पे बोर्ड एपे क्लियर लिखा हुआ है, कुछ भी मिसमैच वहां पे नहीं होगा। और साथ ही साथ जाए ट्विटर अकाउंट के ऊपर, उसका ऑफिशियल अकाउंट के ऊपर, और मैं आपको सजेस्ट करता हूं कि जहां पे जिस अकाउंट के ऊपर ब्लू टिक है वहीं से आप nft को बाय करें। दस बार सोचे, पचास बार सोचे, हजार बार सोचे। nft बहुत ही स्पीड से ग्रो कर रही है, इसमें फ्रॉड बहुत ही ज्यादा स्पीड से हो रहा है। आपको शायद लग रहा होगा कि नहीं यार ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है, इतना इजीली फ्रॉड नहीं हो सकता। उसको आज के टाइम पे कॉपीराइट कंटेंट को कैच करने में थोड़ा टाइम लग रहा है, उसको मैन्युअली करना पड़ रहा है, वो बाय डिफॉल्ट नहीं हो रहा है। यही एक कमी है जो क्रिप्टो डॉट कॉम के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा देखी गई है। साथ ही साथ बहुत बार बहुत से केस मिंटेबल के ऊपर भी हुए। आपको बिलीव नहीं है तो आप गूगल जाके चेक कर सकते हो, यूट्यूब के ऊपर बहुत सारे वीडियोस है इसके, आप गूगल पे सर्च करो, ब्लॉग्स पढ़ो, आपको समझ में आ जाएगी। ऑफिशियल न्यूज़ है, इंडिया के अंदर नहीं हो रहा है इतना, क्योंकि इंडिया में लोग इतना एक्टिवली बाय नहीं कर रहे, वो क्रिएट के ऊपर ध्यान दे रहे हैं। इंडिया के ऊपर लोग क्रिएट के ऊपर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, यूएस यूके के अंदर लोग इन्वेस्टमेंट करने का ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। इसलिए वहाँ की जो फॉक्स न्यूज़ पेपर है उसके अंदर आप जाके ज़रूर पढ़ना, बहुत सारे फ्रॉड जो हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगे। तो आज के टाइम पे nft को बाय करने के पहले आपको इस सारी चीज़ों को ध्यान रखना है। ऐसा नहीं कि अच्छी लग रही है, अच्छा स्कोप है, आगे जाके रीसेल भी हो जाएगी बाय कर लेंगे, नहीं, आपको उसकी मार्केट वैल्यू चेक करनी है। अगर आप वेरीफाइड अकाउंट से ले रहे हैं तो उसका मार्केट वैल्यू क्या है वो चेक कीजिए, उसने कितनी सेल की, कितनी रीसेल की, उसकी ग्रोथ क्या है nft की, सब कुछ ग्राफ आपको वहां पे उसके प्रोफाइल पे दिखता है। आप जाओ opensea के ऊपर, किसी की प्रोफाइल चेक करो और किसी की nft को ओपन करो, वहां पे उसका ग्राफ दिख जाएगा कि उसकी ग्रोथ क्या है, कितना रीसेल हुआ, उसकी मार्केट वैल्यू कितनी बन रही है, कितने लोगों ने उसको बाय किया, हर एक चीज़ आपको वहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो कुछ भी करने के पहले उसका सोशल मीडिया अकाउंट चेक करें, सारे social media account, Twitter, Instagram, सब कुछ। nft का ऑनर कौन है, प्रोजेक्ट का नाम क्या है, किसने लॉन्च किया है, हर एक चीज़ को आप गूगल पे जाकर सर्च करें, उसके बाद ही बाय करें। गूगल के ऊपर एक और इमेज का ऑप्शन भी आता है, वहां पे जाके एक बार के लिए आप स्क्रीनशॉट लेके उस फोटो का डाल के चेक करें कि ये किसने बनाया है, कौन सी कंपनी, वहां से आप इजीली उसको कैच कर पाएंगे। तो ये सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। nft के पीछे भागना नहीं है, बहुत ही स्पीड से ग्रो हो रही है, लेकिन फ्रॉड बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं। बहुत से लोग इसके ऊपर बिलीव करने वाले हैं और यही बोलेंगे मैं बोल रहा हूँ, यही बोल रहे हैं कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है, वेब थ्री है, इसमें फ्रॉड होने के चांस कम है, लेकिन ये अभी मैन्युअली चल रहा है और उसको कैच करने में टाइम लगता है। जब तक टाइम लगता है तब तक लोग बाय कर लेते हैं और जब सिस्टम उसको ब्लॉक करता है, आपके अकाउंट से पैसे गए, वहाँ से रिफंड आ जाएगा और मामला ख़त्म, आपका नुकसान। और फॉर एग्जांपल अगर आपने nft हंड्रेड डॉलर की ले ली या फिर वन फिफ्टी डॉलर की ले ली तो आपके कितने गए, पंद्रह बीस हज़ार चुना लग गया। इसलिए कुछ भी करने के पहले आप बहुत बार सोचना। तो ये था हमारे आज के वीडियो के अंदर कि आपको गाइड करना है कि कुछ भी nft को बाय करने के पहले आपको हर एक चीज़ को ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वैसे इंडिया के अंदर इतने सारे लोग nft को बाय नहीं कर रहे हैं अभी, क्योंकि यहाँ पे इन्वेस्टमेंट को लेकर लोग इतना सोच नहीं रहे हैं, सिर्फ क्रिएट के ऊपर ही ध्यान दे रहे हैं और उसके अंदर भी सिर्फ दो तीन परसेंट लोग ही उसको सेल कर पा रहे हैं, अदरवाइज तो आते हैं, टाइम पास करते हैं और निकल जाते हैं। इसीलिए अगर आप इन्वेस्टमेंट का सोच रहे हैं तो nft में कर सकते हैं, लेकिन सारी चीज़ें जो मैंने बोली उसके ऊपर ध्यान रखना और सोच समझ के ही इन्वेस्टमेंट करना। अगर आपको जानना है nft मेटावर्स के बारे में, हर एक चीज़ के बारे में अपडेट चाहिए, कैसे सेल करना है, कैसे बाय करना है, कैसे क्रिएट करना है, कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, हर एक चीज़ nft, metaverse, blockchain, web three. उसके साथ ही साथ अगर आप घर बैठे कमाई करना चाहते हैं तो मेरे चैनल के ऊपर काफ़ी सारे वीडियोस अवेलेबल हैं जहाँ से कि आप घर बैठे कमाई कर सकते हैं। मैं और भी वीडियो आगे लेके आने वाला हूँ, डेली एक वीडियो अपलोड करता हूँ जहाँ से कि आप घर बैठे कमाई करने के ideas, tips, tricks and guidance जो है वो मेरे से ले सकते हैं। I hope कि आज के वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, जिस लोगों को इस वीडियो की ज़रूरत है उसके बाद इस वीडियो को शेयर करना ताकि उन्हें ये गाइड ज़रूर मिले और वो किसी फ्रॉड का शिकार ना हो। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you so much and bye bye.